नमस्कार दोस्तों, Gyan Mind में एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि गाइस अगर आपके फ़ोन में भी Koo एप्लीकेशन ओपन नहीं हो रही है तो इस प्रॉब्लम को आप कैसे फिक्स करेंगे। तो गाइस अगर आप भी जानना चाहते हो कि इंस्टाग्राम की एप्लीकेशन अपने फ़ोन में नहीं चल रही है तो हम कैसे ठीक करें, तो फिर इस वीडियो को देखते रहिए। तो गाइस जब भी हमारे फ़ोन में Koo एप्लीकेशन ओपन नहीं होती तो यहाँ पर दो तीन प्रॉब्लम यहाँ पर होती है जिसकी मदद से यहाँ पर जिसकी वजह से यहाँ पर हमारी जो एप्लीकेशन है वो ओपन नहीं होती, ठीक है ना। तो मैं यहाँ पर आपको बताने वाला हूँ, आपको फॉलो करना है, जो भी स्टेप्स बताऊँ आपको वो फॉलो करनी है, ठीक है ना। तो सबसे पहले क्या करेंगे, आप अपनी फ़ोन में जो है एक बार फ्लाइट मोड को ऑन करेंगे, ठीक है ना। फ्लाइट मोड को ऑन करेंगे, उसके बाद यहाँ पर फ्लाइट मोड को ऑफ करेंगे। ये करने के बाद क्या होगा कि हमारी जो इंटरनेट की स्पीड है वो बूस्ट हो जाती है, जिससे कि गाइस अगर कोई प्रॉब्लम आ रही होगी तो वो यहाँ पर सॉल्व हो जाएगी। इंटरनेट इसमें फ़्लाइट मोड को ऑन करने के बाद ऑफ करके आपको एप्लीकेशन को ओपन करके चेक कर लेना, ठीक है ना। अगर एप्लीकेशन फिर भी ओपन नहीं होती है तो गाइस आपको क्या करना होगा, एप्लीकेशन का अपडेट चेक कर लेना, ठीक है ना। तो आपको क्या करना होगा, प्ले स्टोर में आना है। प्ले स्टोर में आने के बाद सर्च करना है कू, मतलब Koo एप्लीकेशन को आपको सर्च कर लेना है। एप्लीकेशन सर्च करने के बाद आपको देख लेना है कि यहाँ पर अपडेट तो नहीं आया। तो यहाँ पर आप देख सकते हो मेरी एप्लीकेशन के अंदर अपडेट आया हुआ है। अगर आपकी एप्लीकेशन के अंदर अपडेट आया होगा तो यहाँ पर अपडेट लिखा होगा, अगर अपडेट नहीं आया होगा तो ओपन लिखा होगा, ठीक है ना। तो गाइस क्या होता है कि एप्लीकेशन के अंदर कुछ अपडेट आ जाता है और अपडेट आने के बाद भी हम लोग एप्लीकेशन को अपडेट नहीं करते, जिसकी वजह से यहाँ पर ये प्रॉब्लम आ जाती है। तो हमें क्या करना होगा, एप्लीकेशन को अपडेट कर लेना है। अपडेट पे क्लिक करेंगे, उसके बाद ऑटोमेटिकली यहाँ पर डाउनलोड हो जाएगी। कुछ ही सेकंड के अंदर हमारी एप्लीकेशन जो है अपडेट हो जाएगी और अपडेट होने के साथ साथ हमारी प्रॉब्लम रहेगी वो भी फिक्स हो जाएगी। लेकिन गाइस अगर अपडेट करने के बाद भी आपकी प्रॉब्लम फिक्स नहीं होती है, यहाँ पर ऑलरेडी अपडेट है उसके बाद भी यहाँ पर जो है ओपन नहीं हो रहा है, तो गाइस आपको क्या करना होगा, जाना होगा अपने फ़ोन की सेटिंग के अंदर। फ़ोन की सेटिंग में आने के बाद नीचे की साइड में एक ऑप्शन मिलेगा ऐप्स वाला, तो देख सकते हो ये वाला ऑप्शन मिलेगा ऐप्स वाला। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद गाइज यहाँ पर जो है आपको एक ऑप्शन मिलेगा मैनेज ऐप्स। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, मैनेज ऐप्स के ऊपर क्लिक करेंगे और गाइज जैसे ही मैनेज ऐप्स के ऊपर क्लिक करेंगे उसके बाद यहाँ पर आपके फ़ोन में जितनी भी एप्लीकेशन रहेगी वो सभी यहाँ पर आपके सामने शो करेगी। तो यहाँ से कोई भी एप्लीकेशन आप देख सकते हो, देखने को मिल जाएगी आपको। तो क्या करना होगा, यहाँ से Koo एप्लीकेशन को सेलेक्ट करना, ठीक है ना। जहाँ पर भी आपकी Koo एप्लीकेशन है उसे ढूंढ लेना है। अगर आपको Koo एप्लीकेशन यहाँ पर नहीं मिलती तो ऊपर की साइड में यहाँ से आप सर्च भी कर सकते हो, ठीक है ना। यहाँ पर आप सर्च भी कर सकते हो, जो भी एप्लीकेशन का नेम है वो यहाँ पर आप डाल के जो है सर्च कर सकते हो, ठीक है ना। तो मैंने कू सर्च किया और एप्लीकेशन हमारी आ चुकी है। अब गाइस एप्लीकेशन ओपन करते ही यहाँ पर एप्लीकेशन का इन्फो यहाँ पर आ जाएगा। अब आपको क्या करना होगा, नीचे के साइड में क्लियर डेटा वाला ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है और उसके बाद क्लियर ऑल डेटा वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद डिलीट ऑल डेटा वाला ऑप्शन आएगा, तो ओके पे क्लिक करना है। तो यहाँ से एप्लीकेशन का जितना भी डेटा रहेगा एक साथ यहाँ से क्लियर हो जाएगा। उसके बाद यहाँ से आपका अकाउंट रहेगा वो भी लॉग आउट हो जाएगा। फिर से आपको अपना लॉगिन करना पड़ेगा अकाउंट और साथ ही यहाँ पर एप्लीकेशन भी ओपन हो जाएगी, मतलब आपकी जो प्रॉब्लम रहेगी वो भी सॉल्व हो जाएगी।
तो इस तरह से गाइस अगर आपके फ़ोन में भी एप्लीकेशन ओपन नहीं हो रही है तो इस तरह से आप इस प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हो। तो गाइस अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।